हाय एवरीवन, जो ये आप छत देख रहे हैं बहुत पुराना पड़ चुका है और इस पर लीकेज और सीलन पूरे कमरे में जा रहा है। इस पर आप देख रहे हैं कि ये जो छत है इस पर स्टोन भी लगा हुआ है, बहुत पुराना है, लेकिन स्टोन लगाने के बाद भी इसके सीलन लीकेज इसके घर में जाना शुरू हो गया। ऐसा क्या कारण है? तो मैं आपको बता दूं कि अपने छत पर टाइल्स लगाते हैं, स्टोन लगाते हैं तो वो केवल केवल एक खूबसूरती बढ़ाता है। स्टोन जो होता है और या टाइल्स होता है ये मजबूती भी नहीं बढ़ाता है, केवल खूबसूरती के लिए लगता है ताकि कोई आए देखे तो अच्छा लगे। तो ये बिल्कुल आपको काम नहीं करना। अगर आप नया कंस्ट्रक्शन करा रहे हैं या पुराना भी कंस्ट्रक्शन है, आप टाइल्स लगाने के लिए सोच रहे हैं, तो उसके पहले आप टाइल्स लगाइए, लेकिन उसके पहले आप रूफ का वाटर प्रूफिंग करा दीजिए। आप इसमें देख रहे हैं क्रैक भी आना शुरू हो चुका है। जब क्रैक आने लगता है तो उसके क्रैक के माध्यम से पानी नीचे नीचे जाने लगता है और सीलन और लीकेज आपके पूरे घर को ख़राब कर देता है और उसका प्लास्टर गिरने लगता है और उस पर आप ध्यान नहीं देते हैं तो आगे चल के बहुत बड़ा इशू बन जाता है और पूरा आपका जो लिंटर होता है उसको तोड़वाना पड़ता है। आप जानते हैं कि आप ढलैया कराने में, लिंटर कराने में बहुत ज़्यादा पैसा लगता है, तो आप वाटर प्रूफिंग ज़रूर कराएं। अपने छत को अगर आप कंस्ट्रक्शन करा रहे हैं या ऐसा जर्जर स्थिति बन चुका है, सीलन लीकेज से इसको बचाना चाहते हैं तो वाटर प्रूफिंग कराइए। सेवन कोटिंग वाटर प्रूफिंग होता है। सेवन कोटिंग वाटर प्रूफिंग जब आप करा देंगे तो इसका जो लाइफ साइकिल है तो होती है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यहाँ तक कि जो वाटर प्रूफिंग होता है उससे हल्के फुल्के भूकंप के झटके भी उसको कुछ नहीं कर पाते हैं। और ये ग्लास फाइबर होता है, इसका काम होता है ये कि पूरा जाली की तरह होता है जो फाइबर का बना होता है। इससे ये होता है कि पूरे छत पर कोटिंग के अंदर आता है और पूरे छत पर ये चिपक जाता है। इससे ये होता है कि क्रैक इस छत पे नहीं आता है। जब क्रैक नहीं आएगा तो सीलन और लीकेज भी नहीं आएगा और इससे मजबूती भी बढ़ता है। तो टाइल्स से अच्छा है आप सेवन कोटिंग वाटर प्रूफिंग कराइए। ये हमारा फाइनल कोटिंग है जैसा कि आप देख रहे हैं। अगर टाइल्स लगाना हो तो ये कोटिंग करा के ही आप टाइल्स लगाइए। अगर टाइल्स नहीं लगाना चाहते तो मल्टी कलर में आता है, इसको आप कलर करके भी अलग अलग रंग में इसको आप दिखा सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दे। जो हमारी सर्विस है पूरी delhi से लेकर india तक अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, उस पर call करके आप अधिक जानकारी ले सकते हैं। वीडियो को सब्सक्राइब।